हेलो बच्चों, चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। बहुत दिनों बाद स्टार्ट किया है और मैं जल्दी से आपकी रेगुलर क्लास स्टार्ट करने वाला हूँ, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। आज मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कूलम्ब्स लॉ का एक गजब की एप्लीकेशन बताऊंगा। कूलम्ब्स लॉ आपको पता है होता क्या है। दो स्टैटिक चार्ज जो रुके हुए चार्ज होते हैं, हम ये भी बोल सकते हैं दो पॉइंट स्टैटिक चार्ज के बीच में लगने वाला फोर्स को कहते हैं कूलम्ब्स लॉ। कूलम्ब्स ये कहता है कि दो अगर चार्ज है तो उसके बीच में लगने वाला फोर्स होगा F is equal to K Q1 Q2 upon R square. आपको दिख रहा है। अच्छा, इसमें K Q1 Q2 upon R square में ये K क्या होता है, कूलम्ब्स कांस्टेंट, उसकी वैल्यू क्या होती है 9 × 10⁹। या मैं इस K को क्या लिख सकता हूँ, K को लिख सकता हूँ 1/4 पाई एप्सिलॉन not, और एप्सिलॉन not की वैल्यू क्या होती है 8.85 × 10⁻¹²। ठीक है, ये मैंने कूलम्ब्स लॉ के बारे में बताया था। कूलम्ब्स लॉ हमेशा हर चार्ज में लगता है। पॉजिटिव चार्ज होंगे तो रिपेल करेगा, दोनों नेगेटिव चार्ज होंगे तो रिपेल करेगा, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव चार्ज होंगे तो अट्रैक्ट करेगा। कूलम्ब्स लॉ बहुत जबरदस्त। अच्छा, इसका एक बड़ा फेमस क्वेश्चन होता है, ये आप देख लें, एक बार रीड करें कि two fix point charge plus 4e and plus E unit are separated by a distance a, where should the third point charge be placed for it to be in equilibrium? What is the magnitude of the charge so that it to be in stable equilibrium and unstable equilibrium? ठीक है, बड़ा फेमस क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या है कि दो आपके पॉइंट चार्ज हैं। ठीक है, चलिए एक बार हम ले लेते हैं। यहाँ से मैंने एक पॉइंट चार्ज लिया, ये देखिए, ये देखिए, ये है पॉइंट चार्ज ई और ये है पॉइंट चार्ज 4e। इन दोनों पॉइंट चार्ज को यहाँ रखिए। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है ये बिल्कुल डिफरेंट है। इसमें क्या है, दोनों पॉइंट चार्ज बंधे हुए हैं। ठीक है, इनको मैं बांध देता हूँ, ये दोनों पॉइंट चार्ज को इसको मैंने बांध दिया। अब सही, दोनों पॉइंट चार्ज बंध गए। अब मेरा एक क्वेश्चन होता है कि एक तो है आपका, आपने देखा क्वेश्चन में दे रखा है प्लस 4e और दूसरा भी क्या है प्लस ई, तो दोनों चार्ज बन गए आपस में। ठीक है, वैसे अगर मैं नहीं बांधता तो दूर भाग जाते, भाग जाते नहीं भाग जाते। अब मेरा क्वेश्चन है कि इसके बीच में एक चार्ज रखना है। चलो मैं लेके आता हूँ, ये मैं एक चार्ज लेकर आया हूँ। अब ये जो चार्ज है, ये अगर प्लस चार्ज है, देखिए प्लस चार्ज है, ये प्लस चार्ज है, तो इधर वाला चार्ज क्या करेगा, इसको रिपेल, और इधर वाला चार्ज क्या करेगा, रिपेल, ये रुक जाएगा। अच्छा, रुकेगा कब, अगर इसका फोर्स और इसका फोर्स इक्वल होगा तो रुक जाएगा। तो अभी ये क्वेश्चन देखना पड़ता है। अच्छा, आप मुझे बता सकते हो ये जो चार्ज है इस पर ये वाला फोर्स, ये वाला चार्ज कितना फोर्स लगाएगा, F, देखो ऊपर, देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है, F K 4e into Q upon ये दूरी जो है, दूरी को मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए एक्स, एक्स स्क्वायर। ठीक है। अच्छा, इसी चार्ज पर ये वाला चार्ज कितना फोर्स लगाएगा, देखो के ई क्यू अपॉन, अच्छा ये डिस्टेंस, अगर टोटल पहले की डिस्टेंस को आर मान लो तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगी, आर माइनस एक्स स्क्वायर हो गया। तो बच्चों अगर आपसे कोई पूछे कि ये चार्ज को किस पोजीशन पर रखें कि ये स्टेबल रहे, तो दोनों को बराबर कर दो and you got the answer. ठीक है, तो ये आपका आंसर बड़ा आसानी से आ जाएगा। सो मैं इसको एक बार इन चार्ट में यहीं पर रख देता हूँ और मैं आपको क्वेश्चन को करके बताता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले है एक 4E charge, एक ई चार्ज, इनके बीच की डिस्टेंस चलो ए मान लें, इसके बीच में क्यू चार्ज रखना है। एक चार्ज 4E और ई है और इसमें बीच में हमने क्यू चार्ज रखा, ए डिस्टेंस, इनके बीच की डिस्टेंस। ठीक है, मेरा क्वेश्चन ये होता है कि बच्चों ये चार्ज अलग अलग मूव करेगा, एक ऐसी पोजीशन होगी जहां पर एक्स डिस्टेंस आपको ढूंढना है, टोटल डिस्टेंस ए है तो बची हुई डिस्टेंस क्या हो जाएगी, ए माइनस एक्स। अब मेरा क्वेश्चन ये होता है कि ये रुका कब रहेगा, चाहे ये प्लस हो या माइनस हो, ये तो रुका ही रहेगा। अगर ये बीच वाला प्लस चार्ज होगा तो ये इसको रिपेल करेगा और ये इसको रिपेल करेगा तो रुक जाएगा, अगर दोनों का फोर्स सेम है। अगर ये माइनस होगा तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा, ये इसको अट्रैक्ट करेगा, दोनों का फोर्स सेम है तो ये भी रुक जाएगा। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर ये जो क्वेश्चन है जिसमें दोनों चार्ज फिक्स हैं, तीसरा चार्ज को आपको इसको बीच में कहीं पोजीशन में फिट करना है, तो उसको प्लस रखें या माइनस रखें, बच्चा कुछ भी रख दो, चाहे प्लस रख दो या माइनस रख दो, वो इक्विलिब्रियम में रहेगा। ठीक है, तो चलो वो अगर आपको पोजीशन निकालना है तो मैं क्या करता हूँ कि 4EQ upon इसकी दूरी कितनी है एक्स स्क्वायर इक्वल टू, अच्छा इसकी इससे फोर्स मैंने लिख दिया के, एक लिख दिया E Q upon A minus x square. बस अगर ये दोनों फोर्स बराबर हो जाएंगे तो चार्ज क्या होगा, रुक जाएगा। ठीक है, तो अगर आपसे कोई पूछे कि बताओ वो कौन सी पोजीशन होगी, कौन, what is the value of the x जिससे वो चार्ज रुक जाएगा, अगर एक्स वाले पूछे तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, के से के कैंसिल होगा, ई से ई कैंसिल होगा, क्यू से क्यू। अच्छा एक चीज आपने देखा, ये चार्ज क्यू कुछ भी रख दो, यहाँ पर वो क्यू चार्ज और यहाँ पर क्यू चार्ज, ये तो कैंसिल होना ही है, ये दोनों चार्ज आपस में कैंसिल हो जाएंगे। It means इस तरह के क्वेश्चन में क्यू का मैग्नीट्यूड कुछ भी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकलेगी। ठीक है, सो देखो इसको मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ आपको, देखो ये फॉर्मूला कैसे हो जाएगा, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा 4 4 है ना, 4 a minus x का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा एक्स स्क्वायर। वाओ, ठीक है, सबको प्रॉब्लम नहीं। अच्छा वैसे ऐसी चीज को कैसे सॉल्व किया जाता है, अगर स्क्वायर है तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लो, वर्गमूल ले लो, square root, and if I will take the square root what it will happen, it will become 2। भाई 4 का स्क्वायर रूट क्या होता है, what is the square root of 4, 2, और स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या होता है, a minus x.
Equal to इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, x होगा, ठीक है। What is your target? Your target to find out the x, x निकालना है, इसको मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई कर दो, 2a minus 2x equal to x, ये साइड उस साइड जाएगा तो MATHS में उल्टा फुल्टा लिख सकते हैं, 3x equal to 2a and what you got, x equal to 2a by 3। बच्चा my question is 2a by 3 पर अगर आपने इसको रखा चार्ज, कौन सा चार्ज, कुछ भी, तो वो क्या रहेगा, इक्विलिब्रियम में, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसको प्लस रखूंगा तो ये चार्ज इसको फोर्स लगाएगा, ये प्लस है तो ये चार्ज क्या करेगा, ये भी इसको फोर्स लगाएगा, ठीक है। चलिए मैं एक बार फिर बताता हूँ नाम देखो, अगर मैंने ये प्लस चार्ज रखा तो ये इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा, और ये क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा, और ये रुक जाएगा, रुक जाएगा। चलिए एक चीज और देखते हैं, अगर मैंने इस चार्ज को, माइनस रखा तो ये क्या करेगा, इसको अट्रैक्ट, और ये क्या करेगा, इसको अट्रैक्ट, तब भी स्टेबल हो जाएगा, रुक जाएगा। तो इक्विलिब्रियम मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट पर टोटल फोर्स जीरो हो और टोटल टॉर्क जीरो हो तो उसको क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम। किसी भी ऑब्जेक्ट पर टोटल फोर्स जीरो हो, टोटल टॉर्क जीरो हो तो उसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम। तो क्या अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों कि ये एक प्लस 4 ई चार्ज और एक प्लस ई चार्ज के बीच में किसी चार्ज को रखना है जिससे वह इक्विलिब्रियम में रहे, तो आप बोलोगे सर सिर्फ इसका एक ही आंसर है, उसको प्लस 4 ई चार्ज से 2a by 3 distance पे रखना होगा, उसको प्लस 4 ई चार्ज से 2a by 3 distance पे रखना होगा। अच्छा चार्ज कितना होगा, कुछ भी रख लो, चाहे चार्ज को 5 रखो, 10 रखो, 9 रखो, 19 रखो, 1 लाख रखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये चार्ज फॉर्मूले में यहाँ लगता है, इस फॉर्मूले में रखता है, दोनों में कैंसिल हो जाता है। So this distance is independent of the magnitude of the charge, ये चार्ज के मैग्नीट्यूड पर डिपेंड ही नहीं करती, ठीक है। अच्छा अब my question is, एक नई चीज, आपने एक चीज तो बता दी, चाहे इसको प्लस को रखो या माइनस को रखो, ये इक्विलिब्रियम में रहेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, चलो मैं आपको एक बहुत गजब का एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे मैं हूँ, है ना, अब मैं अपने आप को दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूँ, है ना, एक मैं इधर चल जाता हूँ, एक मैं इधर चल जाता हूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अगर मैंने अपने आप को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, जैसे मैंने बोला कि एक मैं इधर आ गया और एक मैं इधर आ गया, है ना, चलो मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूँ। अगर हमारे बीच में एक रसगुल्ला रख देंगे तो मैं भी ये भी चाहेगा कि रसगुल्ला उसके पास आए और ये भी चाहेगा रसगुल्ला उसके पास आए, तो क्या दोनों फोर्स लगाएंगे, अपनी तरफ खींचेंगे, तो क्या रसगुल्ला स्टेबल रहेगा, रसगुल्ला इक्विलिब्रियम में रहेगा? रहेगा, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा अब हम दोनों के बीच में एक छिपकली आ जाए, छिपकली एक डब्बे में, और ये बंदा चाहेगा वो धक्का मारना कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए छिपकली, और ये बंदा भी चाहेगा धक्का मारना, तब भी वो रुका रहेगा, रुका रहेगा। बट अब क्वेश्चन है कि एक में स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा और इसमें अनस्टेबल, उसका मतलब क्या होता है?
डेफिनेशन सुने, अगर इक्विलिब्रियम में कोई चीज हो और उसकी पोजीशन थोड़ी सी हटा दें, if I display the little bit the position of equilibrium and if it will regain its equilibrium, it is called stable equilibrium. If it will not regain its equilibrium, it is called unstable equilibrium. अगर equilibrium से कोई चीज को थोड़ा सा डिस्प्लेस कर दें और वापस से वो equilibrium में आ जाए तो stable, और equilibrium से थोड़ा को डिस्प्लेस करके equilibrium हट जाए, that is the unstable. बताऊं कैसे, देखिए चलो देखते हैं। देखो मैं चार्ज हूं, अब यहां पर रसगुल्ला है, मैं खींच रहा हूं और वो भी खींच रहा है, ठीक है। दोनों के बीच में रसगुल्ला लगा है, ये भी इससे चाहता है, ये भी इससे चाहता है। अगर मैंने इसकी पोजीशन थोड़ी सी इधर कर दी तो डिस्टेंस क्या हो गया, कम, और डिस्टेंस कम होते ही इसका फोर्स बढ़ गया। कौन सा फोर्स? अट्रैक्शन का फोर्स बढ़ गया। अट्रैक्शन फोर्स बढ़ते ही वो उसके पास चले जाएगा, रसगुल्ला उसको मिल गया। तो अगर आपने अपनी पोजीशन से थोड़ा सा हटाया और वो अपने इक्विलिब्रियम से हट गया, that is called unstable. इसलिए दोनों प्लस चार्ज के बीच में अगर मैं माइनस चार्ज रखता हूँ तो ये कहलाता है अनस्टेबल। क्या कहलाता है? Unstable equilibrium. क्यों? क्योंकि ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है। अगर आपने थोड़ी सी पोजीशन से इसको डिस्प्लेस कर दिया तो इसकी डिस्टेंस कम हो जाएगी और ये अपनी तरफ खींच लेगा, ये कहलाता है अनस्टेबल। ठीक है। अच्छा अब देखो, देखो बीच में चिपकली, डब्बे में चिपकली है, ये भी धक्का मार रहा है और ये भी धक्का मार रहा है, देखो देखो देखो। अच्छा अब हमने क्या किया, इसकी पोजीशन थोड़ी सी इसको पास में लगा इधर, तो डिस्टेंस कम हो गई। तो डिस्टेंस कम होने से कौन सा फोर्स बढ़ गया? रिपल्सन। तो इसने पूरे दम से ताकत लगाई और वापस से अपनी पोजीशन पे आ गया। देखो तो अगर बीच में इसकी मैं प्लस चार्ज रखता हूं तो उसको बोलते हैं हम स्टेबल इक्विलिब्रियम। क्यों कहते हैं इसको स्टेबल इक्विलिब्रियम? प्लस चार्ज को हम बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम। क्यों? क्योंकि ये भी इसको रिपेल कर रहा है, ये भी रिपेल कर रहा है। अगर इसकी पोजीशन आपने थोड़ी सी इसकी नजदीक लेके आ गए तो इनका डिस्टेंस कम हो गया, कम होते ही कौन सा फोर्स बढ़ गया? रिपल्सन फोर्स बढ़ गया। तो इसने वापस से धक्का मारा, वापस से अपने पोजीशन पे आ गया। ठीक है। सो ये बहुत गजब का कॉन्सेप्ट है। I hope so कि आपको पसंद आया होगा। गजब का कॉन्सेप्ट है, इसको आप देखते रहें और इसी तरह के कॉन्सेप्ट मैं आपको लेकर आऊंगा। अब मैं रेगुलर क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फिजिक्स की, और फिजिक्स के सारे टॉपिक मैं कवर कर पाऊंगा। ठीक है, आप अपने कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स लिखें और पढ़ते रहें और सब्सक्राइब कीजिए right direction को। ठीक है, चलिए बाय बच्चों।